हाय, मैं हूं ज्योति। आज हम सीखेंगे एक साल के Baby KA Pajama बनाना, हेल्थी Baby KA Pajama BANANASIKHEंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने फैब्रिक लिया है और ये मैंने एक बार इस तरीके से फोल्ड कर लिया है और देखिए इस तरीके से, और दूसरा भी हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे एक बार और इस तरीके से आपने फोल्ड कर लेना है। फैब्रिक की चौड़ाई यहाँ पर मेरी है साढ़े सात इंच और फैब्रिक की लेंथ यहाँ पर टोटल है सत्रह इंच इस तरीके से। और यहाँ पर देखिए एक लाइन ड्रॉ कर देंगे सीधी, फैब्रिक की सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे। अगर छोटा बड़ा फैब्रिक है उसके लिए यहाँ पर मैं एक लाइन ड्रॉ कर रही हूँ दोनों साइडों से। एंड अब देखिए इस तरीके से लाइन ड्रॉ करनी है। और लास्टिक के लिए यहाँ पर मैं डेढ़ इंच का निशान लगा रही हूँ चौड़ाई में, इस तरीके से डेढ़ इंच पर निशान लगाना है और एक लाइन ड्रॉ कर देनी है। तो इस तरीके से आपने ड्रॉ करनी है लाइन। और देखिए लेंथ इसकी है पंद्रह इंच, यहाँ पर मैं चौदह इंच का निशान लगा रही हूँ। टोटल लेंथ चौदह इंच ले रही हूँ मैं यहाँ पर पजामे की। और यहाँ पर इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ कर देंगे और एक इंच मैंने यहाँ पर मार्जिन लिया है नीचे से। मैं यहाँ पर ले रही हूँ, देखिए यहाँ पर आसन आठ इंच का ले रही हूँ मैं। अगर आपको, अगर आपका बेबी हेल्थी है तो आप आठ इंच ही लीजिएगा, अगर आपका बेबी नॉर्मल है तो आप यहाँ पर सात इंच भी आसन ले सकते हैं। और आसन की चौड़ाई यहाँ पर मैं डेढ़ इंच ले रही हूँ। और इस तरीके से तिरछी इस तरीके से हम लाइन ड्रॉ करेंगे। और इस तरीके से लाइन ड्रॉ करने के बाद यहाँ पर देखिए गोलाई करेंगे आसन पर इस तरीके से। गोलाई करने के बाद अब देखिए बॉटम वाली साइड पर हम निशान लगाएंगे। बॉटम मैं यहाँ पर साढ़े चार इंच का ले रही हूँ और डेढ़ इंच मैं यहाँ पर मार्जिन के लिए ले रही हूँ। मार्जिन आप अपने अकॉर्डिंग लीजिएगा। और इस तरीके से लाइन ड्रॉ करनी है। तो इस तरीके से आप लाइन ड्रॉ कर दें। और अब हम करेंगे इसकी आ, कटिंग। तो यहाँ पर देखिए आपने इसकी कटिंग कर देनी है, इस तरीके से आपने कटिंग करनी है इसकी। और अब देखिए आसन की भी हम यहाँ पर आ, कटिंग कर लेंगे। इस तरीके से आपने कटिंग करनी है इस तरीके से। जितने हमने निशान लगाया है उसी निशान पर हम इसकी आ, कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर देखिए अब नीचे साइड से हम कटिंग कर देते हैं। इस तरीके से आपने कटिंग करनी है। और ये देखिए, और यहाँ पर जो मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक था उसकी भी हम कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर कटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। पर देखिए इस तरीके से आपने एक ऊपर सीधा सीधा रखना है, हमें अंदर वाली साइड पर सीधा ही रखें। और यहाँ पर कोच कोच एरिया पर यहाँ पर आसन पर हम स्टिच करेंगे इसकी। देखिए यहाँ पर हम कोच एरिया की स्टिचिंग करेंगे। तो इस तरीके से आपने स्टिचिंग करनी है। इस तरीके से दोनों साइडों पर हम इसी तरीके से स्टिचिंग कर लेंगे, हाफ हाफ इंच का मार्जिन लेकर।
अब देखिए अब यहाँ से नीचे वाली साइड से, बॉटम वाली साइड से हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे, जितना हमने मार्जिन लिया था उतना, और इस तरीके से फोल्ड कर कर यहाँ भी हम स्टिच करेंगे। आ, इसी तरीके से देखिए आपको दोनों इस पार्ट इसी तरीके से कंप्लीट कर लेने हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से सिलाई लगाइएगा, इस तरीके से हम इस आ, कम सिलाई लगाइएगा। ये देखिए कंप्लीट हो गई है। अब देखिए नीचे वाली साइड हमारी कंप्लीट हो गई दोनों। अब इसको इस तरीके से रखेंगे फैब्रिक को, और देखिए यहाँ से जॉइंट टू जॉइंट हम मिलाएंगे इस तरीके से, और यहाँ से भी इस तरीके से मिलाएंगे। और देखिए अब यहाँ पर हम स्टिच करेंगे तो इस तरीके से हम यहाँ पर भी सिलाई लगा लेते हैं। इस तरीके से आपने सिलाई लगानी है, जितना आपने मार्जिन लिया है उस, उसी इतना ही उसी के अकॉर्डिंग सिलाई लगा लीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ इंच का मार्जिन लिया था तो मैंने उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर सिलाई लगा दी है। तो यहाँ पर मैं डबल सिलाई लगा रही हूँ ताकि दोबारा ये सिलाई पक्की हो जाए अच्छे से। तो इस तरीके से मैं देखिए यहाँ पर क्या करना है, अब हमें इस तरीके से हमें जितना हमने मार्जिन लिया था उसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे, हाफ इंच का मार्जिन अंदर की साइड, और एक से डेढ़ इंच हम निशान लगा लेंगे और इसमें हम लास्टिक डालेंगे। तो इसे हमें ओपन रखना है इस निशान को। और यहाँ से देखिए अब हम इसका बेल्ट बना लेते हैं। तो इस तरीके से आपने बेल्ट बनानी है इसकी सिंपली। तो ये देखिए बेल्ट भी यहाँ पर बनकर कंप्लीट हो गई है। तो अब यहाँ से हम निकाल देते हैं इसको। तो ये देखिए, और अब देखिए अब हम इसमें लास्टिक डालेंगे। तो ये लास्टिक मैंने ये लास्टिक ली है आधे इंच की चौड़ाई में, और देखिए इसकी लेंथ मैंने रखी है यहाँ पर, लास्टिक की लेंथ ली है मैंने पंद्रह इंच से। स्टेप पिन से हम इसको इस तरीके से अंदर की साइड डालेंगे लास्टिक को, इस तरीके से अच्छे से आपको इस तरीके से डाल देनी है। देखिए इस तरीके से। और इसको डालने के बाद यहाँ पर देखिए हमने लास्टिक को एक के ऊपर एक रखना है और इस तरीके से यहाँ पर स्टिच कर लेंगे लास्टिक की। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये स्टिचिंग कर ली है। और अब देखिए अब क्या करना है, अब देखिए ये जो नेफा है जो हमारा ओपन था एक से डेढ़ इंच, तो इसे हम यहाँ पर स्टिच कर देंगे। तो इसको अच्छे से स्टिच कर लें। तो इस तरीके से आपने स्टिचिंग करनी है। और यहाँ से देखिए अब देखिए अब क्या करना है, ये जो लास्टिक के बीच में हम सेंटर पर सिलाई लगाएंगे, इसको इस तरीके से फैब्रिक को खींच कर लास्टिक को इस तरीके से। तो इस तरीके से हमारी फिनिशिंग के साथ ये बेल्ट बनती है लास्टिक पे सिलाई लगाने से। और लास्टिक मुड़ती भी नहीं है बाद में, अच्छे से फिनिशिंग के साथ अच्छी सी बनती है। तो देखिए यहाँ पर ये भी हमारी कंप्लीट हो गई है। और देखिए हमारा पजामा बनकर कंप्लीट हो गया, कुछ इस तरीके से आएगा।